क्या आपको पता है कि एक फीमेल अपनी मेंस्ट्रुअल लाइफ में ऑलमोस्ट 11,000 sanitary napkins use करती है? आज तक हमने जितने भी sanitary napkins use किए हैं वो आज भी इस अर्थ में, इस प्लैनेट में एग्जिस्ट करती है। इनका disposal timing almost 500 to 800 years होता है। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि इतने लंबे ड्यूरेशन तक एक पैड को डिस्पोज होने का वक्त लगता है? इट मीन्स कि आज तक हमने हर एक सिंगल पैड जो यूज किया है वो आज भी एग्जिस्ट करता है। ना कि सिर्फ एग्जिस्ट करता है बट ये कि हमारे प्लैनेट के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है। ऑलमोस्ट ऑन एन एवरेज एक single women almost 150 KG of non biodegradable यानी कि ऐसी कोई वेस्ट जो कि नेचुरली अर्थ में डिग्रेड नहीं हो सकती है, हर साल प्रोड्यूस करती है। आप इमेजिन कीजिए हर हर साल 150 KG of non biodegradable waste हम अपने 30 to 35 years of menstrual life यानी कि चाइल्ड बेयरिंग एज, जिसमें ऑलमोस्ट हर फीमेल हर महीने, क्या सच में ये हमारे प्लैनेट के लिए सेफ है? जस्ट इमेजिन कि फ्यूचर जनरेशंस की हालत क्या होगी अगर इसी तरह से हम नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को अक्यूमुलेट करते जाए हमारे प्लैनेट में। हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dr Urvashi Pachhel है और I am a pathologist at government medical college Nagpur. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में सैनिटरी pads और menstrual cups के बारे में बात करूंगी। So stay tuned till the end. Sanitary napkins यानी कि pads हर एक फीमेल ने अपनी लाइफ में कभी ना कभी तो यूज किए ही है, चाहे वो दूसरे कोई भी ऑप्शंस अभी यूज कर रही हो। ये sanitary pads जो हम अपनी डे टू डे लाइफ में इतनी आसानी से यूज करते हैं, क्या आप जानते हैं ये किस चीज से बना होता है? इस मटेरियल को हम कहते हैं polypropylene, which is nothing else but plastic. And आप सभी जानते हैं कि अक्यूमुलेशन ऑफ plastic किस गति से हो रहा है हमारे आज के डे टू डे लाइफ में। और ना कि सिर्फ अक्यूमुलेशन, इस plastic को डिस्पोज करना भी बहुत ही ज्यादा दिक्कत की बात हो रही है गवर्नमेंट के लिए। पहले बात करते हैं कि हम किस तरह से इन pads को डिस्पोज करते हैं। मैंने बहुत से पेशेंट से और बहुत से महिलाओं से, मेरे जानने वालों में ये सुना है कि दे जस्ट डिस्पोज इट और flush it in their toilets. क्या ये सही है? बिल्कुल भी नहीं। आप जब एक पैड को फ्लश करते हैं तो ये डायरेक्टली आपके वाटर क्लॉगिंग सिस्टम में जाता है, जो कि ये क्लॉग भी करता है और साथ में इसे बहुत डिफिकल्ट होता है वहां से एक्सट्रैक्ट करके डिस्पोज करना। बहुत से लोग इसे सिंपली कहीं पर भी फेंक देते हैं, एक खाली सा मैदान पड़ा है वहां पर फेंक देते हैं या किचन डिस्पोजल्स के साथ में इसे डाल देते हैं। अब आप ये बात समझिए कि ये ना सिर्फ पैड एक plastic एंटिटी है, बट साथ में इसमें एक बहुत सारा मेंस्ट्रुअल ब्लड भी कलेक्टेड है। तो इसका डिस्पोजल का तरीका एक कंप्लीटली अलग होता है as compare to what we do with our normal day to day waste of the kitchen. बहुत से लोग इसे plastic में या पेपर में रैप करके सिंपली अपने किचन के डस्टबिन में डाल देते हैं।
और होता यह है कि इससे जब हम सेग्रीगेशन करते हैं, सेग्रीगेशन का अर्थ ये है कि जब आपके पास एक बहुत लार्ज क्वांटिटी में कचरा आता है, चाहे वो हॉस्पिटल से हो या चाहे अपने हाउस होल्ड से या सोसाइटी से हो, तो उसे एक अलग अलग प्लास्टिक बैग्स में सेग्रीगेट किया जाता है और हर एक प्लास्टिक बैग का डिस्पोजल का तरीका अपना अलग होता है। तो होता यह है कि ये जो सारे pads है ये आपने आपके किचन बैग्स के अंदर में डिस्पोज कर दिए हैं जो कि फिल्ड विथ आपके मेंस्ट्रुअल ब्लड है, और ये हम डिस्पोज कर रहे हैं नॉर्मली जो हमारे किचन वेस्ट के जैसा होता है। इसीलिए आजकल बहुत से घरों में ड्राई वेस्ट और वेट वेस्ट का एक कॉन्सेप्ट आ चुका है और आपको उसे भी फॉलो करना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि ऑलमोस्ट एक महिला ऑन एन एवरेज एक साल में 150 केजी का मेंस्ट्रुअल वेस्ट प्रोड्यूस करती है, तो आप इमेजिन कीजिए कि वो अपनी पूरी लाइफ में कितना प्रोड्यूस करती होगी और इसे एक तरह से डिस्पोज करना कितना ज्यादा डिफिकल्ट है हमारे लिए। बहुत सारी महिलाओं से हर साल ये क्वेश्चंस किए जाते हैं कि वो किस तरह से और किस मेथड से अपने pads को डिस्पोज करती है, तो उनका मैक्सिमम यही आंसर होता है। और इस आंसर से हमें ये पता चलता है कि आज तक हमारे फीमेल्स में, स्पेशली इन द पेरीफेरी, जैसे कि छोटे गांव है, वहां पर आज भी फीमेल्स को पता नहीं है कि ये कितना डिफिकल्ट है और मेंस्ट्रुअल हाइजीन और मेंस्ट्रुअल डिस्पोजल को कैसे मैनेज किया जाता है। सबसे बुरी बात तो ये है कि इन इन pads को एक जगह पे एक्यूमुलेट करके डायरेक्टली जलाया जाता है, which is called as incineration. Incineration ऐसी प्रोसेस है जिसे एक स्पेसिफिक टेम्परेचर में जलाना चाहिए, बट जब ये गलत टेम्परेचर में जलाया जाता है तो ये हाईली हजार्डस गैसेस यानी हाईली डेंजरस गैसेस प्रोड्यूस करता है, जो कि हमारे प्लैनेट और हमारे लंग्स दोनों के लिए बहुत ही ज्यादा हार्मफुल होते हैं। तो पहली बात तो मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दी है कि प्लीज सैनिटरी pads अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसे अपने टॉयलेट के फ्लशेस में प्लीज फ्लश ना कीजिए, या तो उसे अपने किचन के वेस्ट के साथ में प्लीज अक्यूमुलेट ना कीजिए। इसका एक प्रॉपर तरीका है डिस्पोजल का, उसे एक सेपरेट पैकेट में डालकर आप डिस्पोज कर सकती है और ऐसा करने से आप आपके प्लैनेट के लिए एक बहुत अच्छा काम कर रही है। बट आप सब मुझे एक चीज या एक क्वेश्चन जरूर पूछेंगे, तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन क्या है? Because every female menstruates and it is very difficult for them to survive without pads. So friends, I will tell you कि इसका दूसरा ऑप्शन क्या है। हमारे पास में एक बहुत ही अच्छी चीज आज इन्वॉल्व हो चुकी है एंड उसे हम कहते हैं menstrual cup. This my friends is a menstrual cup. Menstrual cup इसका नाम ही बताता है कि ये एक ऐसा कप है जो आप आपके मेंसेस में यानी कि periods में बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। अब I am very sure कि आपको बहुत डिफिकल्ट होता होगा एक menstrual cup यूज करना, क्योंकि इसकी जानकारी आप सबके पास में नहीं होती है। इनफैक्ट जब किसी ने मुझे भी इसके बारे में पहले रेकमेंड किया था तो शुरुआत में मैं बहुत ज्यादा घबरा गई थी एंड I was like कि किस तरह से मैं एक फॉरेन बॉडी को अपने बॉडी में फॉर फाइव डेज रख सकती हूँ, क्या ये सेफ है मेरे हेल्थ के लिए, या सिर्फ प्लैनेट का विचार कर करके मैं अपनी हेल्थ तो खराब नहीं कर लूंगी। तो हाँ, मेरे पास इस चीज का एक बहुत अच्छा आंसर है कि this is completely safe and authorised by the medicos. It is made up of a polymer called as silicone. It is made up of a material called as silicone which is extremely friendly with your body and your mucosa. तो मैंने आज ये आपके सामने इसलिए रखा है ताकि मैं आपको इसके डिटेल्स कंप्लीटली बता सकूं, क्योंकि मैं खुद इसे ऑलमोस्ट फाइव ईयर्स से यूज़ कर रही हूँ। I have not touched a single pad since then, unless and until it is extreme emergency and ये मेरे पास में नहीं अवेलेबल होता है। सो फ्रेंड्स, ये एक menstrual cup है, इसकी एक ओपनिंग होती है और एक एंड जो है इसका ये ब्लाइंड होता है। तो मैं आपको ये बताऊंगी कि इसे यूज़ कैसे किया जाता है। इस menstrual cup को हम इंसर्ट करते हैं अपनी वेजाइनल ऑरिफाइस में, जहां से आपके periods आते हैं। तो आप इसे इंसर्ट करके सिंपली रख देती है। ये इस तरह से फिट हो जाता है कि आपको इसका कुछ भी पार्ट दिखेगा नहीं। It goes completely inside and एक ये एक तरह का वैक्यूम क्रिएट कर देता है जो कि आपके आउटर और इंटरनल एनवायरनमेंट से कंप्लीटली डिस्कनेक्ट होता है। तो what happens is when you are menstruating, the entire blood is collected inside this cup, which can be easily withdrawn if you withdraw the cup. ठीक है, तो अब इसे यूज करने के तरीके क्या है? सो, आज मैं आपको बताऊंगी कि इसे यूज करने के तरीके क्या है। वैसे तो इसके बहुत सारे मेथड्स आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगे, बट मैं आपको सबसे आसान दो तरीके बताऊंगी जो कि मुझे सबसे ज़्यादा हैंडी लगते हैं and it is useful for almost all the women. तो पहला एक तरीका ऐसा होता है कि आप ये cup को लीजिए और आप इसे सामने की तरफ से ऐसे फोल्ड करके इसका एक सी शेप बना लीजिए। जब आप ऐसा सी शेप बनाती है तो इसकी जो ओपनिंग है ये छोटी हो जाती है और ये इंसर्ट करने के लिए बहुत इजी होता है। आप सिंपली इसे ऐसे नीचे से पकड़ लीजिए और इसको इमेजिन कीजिए आपकी वेजाइनल ऑरिफाइस है और आप इसे एंटर कर रही है यहाँ पे और इसे आप आपने जस्ट इस तरह से इंसर्ट करके छोड़ दिया तो ये अपने आप पॉपअप हो जाएगा। अपने आप पॉपअप होने का रीज़न ये है कि ये मटेरियल ही इस तरह का है कि उसे ऐसे शेप में बनाया गया है। सो अंडर एनी सर्कमस्टांसेस ये ऐसे मुड़ा हुआ फोल्डेड अंदर में नहीं रह सकता है। आप इसे किसी भी तरह से फोल्ड कीजिए, ultimately when you are when you are keeping it loose ये अपने आप पॉपअप होके ओपन हो जाएगा। ठीक है, दूसरा तरीका इसका ये है जो कि आप इसके एक एंड को पकड़ लिए, इसके ओपनिंग के एक एंड को पकड़ लिए और इसको नीचे प्रेस कीजिए। जब आप इसे नीचे प्रेस करती है तो कुछ इस तरह का शेप इसका बन जाता है and that can be inserted inside your vagina. And again the same thing is that when you just put out your hand, and again the same thing is when it is simply placed inside, it will pop open on its own. So what happens, friends, is that it is inserted inside the vagina and whatever the blood that you're shedding in your menses is, is being collected in this cup. And ये cup almost आप use कर सकती है, almost समझ लीजिए seven to eight hours के लिए, depends on how much your menstrual flow is, it depends on the day of your menstruation also. तो अब हाँ, अब ये cup तो आपने इंसर्ट कर लिया, ठीक है। अब ऑटोमेटिकली आपको इसका एक छोटा सा जो टेल है वो थोड़ा सा फील होगा, ठीक है। अब ये फील हो रहा है and as the weight of the cup increases, जैसे जैसे उसमें ब्लड भरते जाएगा वैसे वैसे इसका थोड़ा थोड़ा वेट बढ़ेगा और ये ऑटोमेटिकली थोड़ा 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 आपको नीचे ज़्यादा फील होने लगेगा। ठीक है, इससे आपको दो चीज़ें समझेगी। एक तो ये कि आपका जो कप है वो ऑलमोस्ट भरते आया है और दूसरी चीज़ इसको निकालने में बहुत ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो आपको इसे ऑलमोस्ट आपके नीड के हिसाब से या आपको जैसे भी लग रहा है उस हिसाब से आपको इसे रिमूव करना है। आपको इसे रिमूव करने का भी मैं सिंपल टेक्निक बताती हूँ। आपको सिंपली इसकी टेल को नीचे में पुल करना है and it slides down automatically. अब जब ये स्लाइड डाउन हो जाता है, this cup is filled with your menstrual blood. इसे हम डिस्पोज कैसे करें? सो, इसे डिस्पोज करने का एक बहुत ही आसान तरीका होता है। इसे डिस्पोज आप आपके टॉयलेट फ्लश में कर सकते हैं एंड इसके बाद आप इसे प्लीज स्टराइल कीजिए। स्टराइल मतलब ये है कि सिंपलेस्ट वे में, सिंपल हाउस होल्ड्स में हम इसे कैसे स्टराइल करते हैं। The meaning of sterility is that it is free from all the microorganisms. Sterile करने से हम इसके अंदर के सारे जंतु को किल करते हैं, जो कि हमें बहुत सेफ होता है नेक्स्ट टाइम यूज करने के लिए। तो आप इसे सिंपली बॉइलिंग वाटर में फॉर फाइव टू टेन मिनट्स रख सकती है, जिससे ये स्टराइल हो जाएगा। I would recommend कि आप हर यूजेज के पहले इसे एक बार स्टराइल कर लीजिए ताकि आपको किसी भी तरह से कोई इन्फेक्शंस ना हो। डू you know कि सैनिटरी पैड्स या tampons जो आप यूज करते हो, ये ना सिर्फ एक हमारे प्लैनेट के लिए हार्मफुल है, बट बहुत सारी फीमेल्स को इसके वजह से बहुत सारे अदर इश्यूज भी होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे लोगों को रैशेस का प्रॉब्लम होता है क्योंकि कंटिन्यूअसली आपको एक प्लास्टिक का इरिटेशन होता है, आपको लीकेज के चांसेस हो सकते हैं। इनफैक्ट tampons एक बहुत ही डेंजरस कंडीशन जिसे हम टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम कॉज कर सकती है, क्योंकि ब्लड एक मीडियम होता है बैक्टीरिया ग्रो करने का, और जब कॉटन सोक्ड ब्लड हम अंदर tampons के थ्रू बहुत टाइम तक रखते हैं तो यहाँ पे किसी भी तरह का ऑर्गेनिज्म ग्रो करके टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम कर सकता है। And this toxic shock syndrome is extremely fatal and has to be treated vigorously. So ये सारे कॉम्प्लिकेशंस आपके एक menstrual cup से कंप्लीटली बाईपास हो जाते हैं। ना सिर्फ हम प्लैनेट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, बट साथ ही साथ हम खुद का हाइजीन और खुद की हेल्थ को भी बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट कर रहे हैं। माय फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा हमें ये चीज़ का सोचकर डर लगता है menstrual cup यूज़ करने के पहले कि क्या हम एक फॉरेन ऑब्जेक्ट को इतनी देर तक हमारी बॉडी में टॉलरेटेड रख सकते हैं। सो, इसका एक बहुत अच्छा आंसर ये है कि since silicone is so friendly to your body, आपको ये महसूस भी नहीं होगा कि आपने एक कप पहना हुआ है। ये खुद मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है and I have been using it since five years of my life and it is extremely handy and useful to me. तो प्लीज़ इस कप पे आप स्विच करके देखिए। शुरुआत में आपको डिफिकल्ट होगा, उस टाइम पे आप साथ में अकम्पनीड pads यूज़ कीजिए, ताकि अगर आपको ऐसे लगता है कि आपको फिटिंग करनी प्रॉपरली नहीं आई है और अगर लीकेज हो रहा है, so you don't land up in a public place with staining and bleeding.
तो आप तब तक के pads साथ में यूज़ कीजिए but once you are used to it please switch to this menstrual cups these are extremely beneficial and healthy अब बात करते हैं हम कॉस्ट्स की। क्या आपको पता है कि एक पैड का कॉस्ट ऑलमोस्ट कितना होता है? एंड ऑन एन एवरेज हम हर महीने ऑलमोस्ट 500 रुपीस खर्च करते हैं sanitary napkins के पीछे। एंड इसी वजह से बहुत सारी फीमेल्स फाइनेंशियली जो पुअर है वो अफोर्ड नहीं कर पाती है sanitary napkins and they switch to simple clothing and clothing से होता यह है कि उसमें इतने ज़्यादा चांसेस होते हैं इन्फेक्शन के, क्योंकि ना कि वो, क्योंकि ना ही वो तरीके से वॉश हो सकता है, ना ही वो तरीके से डिस्पोज हो सकता है। एक ब्लड स्टेन्ड क्लॉथ को आप कितना ही बार बार वॉश कर ले, वो पूरी तरह से स्टराइल नहीं होता है। So rather than switching to cloths instead of this sanitary pads I would always suggest कि आप एक menstrual cup में स्विच कीजिए। Menstrual cup की कॉस्टिंग बहुत ही कम होती है। It starts from almost rupees one ninety nine and आप जिस भी तरह का कप यूज कर रहे हैं max to max thousand rupees तक ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। ये अमेज़न से लेके फ्लिपकार्ट से लेके हर एक शॉपिंग साइट पे अवेलेबल है एंड इसकी एवरेज लाइफ स्पैन है almost ten years. Oh my god, just imagine कि एक कप ऑलमोस्ट 200 रुपीस का आप 10 इयर्स तक के यूज कर सकते हैं, in fact reuse and reuse कर सकते हैं और साथ ही में आप प्लैनेट को बचा रहे हो और आप ऑलमोस्ट भूल जाते हो कि आप आपके periods में हो, क्योंकि आपको किसी भी तरह की इनकन्वीनियंस नहीं होती है। और हम सब तो जानते ही है कि pads पहनने के वजह से वी आर सो कॉन्शियस और we are always feeling whether we have stained और not. Menstrual cup के साथ में ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है, provided you change it from time to time. I would recommend almost every five to six hours में आप चेंज कीजिए, depends on the type of the flow that you have and हर एक का फ्लो बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव होता है। तो इसी तरह से आप ये menstrual cup को यूज़ कर सकते हैं। मुझे सबसे प्राउड की बात खुद के लिए ये लगती है कि मैंने आज की डेट में ऑलमोस्ट ये कप स्विच करके कितने सारे pads को इस प्लैनेट में अक्यूमुलेट होने से बचाया है और इसी तरह से I have contributed to the environment. So friends, we we don't just have to think about ourselves but we also have to think about our future generations. तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रख के ही कोई भी काम कीजिए, आपकी आगे की जनरेशन्स को इनकन्वीनियंस ना हो। Switch to biodegradable products for a better lifestyle and a better environment. And आपको किसी भी तरह की queries of this menstrual cup अगर होती है तो please in the comments you can ask me, I will try to reply all of you. And please guys, subscribe to my channel because it it's taking immense efforts for me to make these videos for you guys, क्योंकि मेरा एक बहुत ही हेक्टिक स्केड्यूल होता है मेरे हॉस्पिटल में, साथ ही में I have a small kid and it becomes very difficult for me to manage time and make this videos. Still I am putting my maximum efforts कि मैं आपके लिए इस तरह के वीडियोस बना सकूँ एंड आपको बहुत सारी चीज़ों से अवेयर कर सकूँ, जो कि एक फीमेल टू फीमेल टॉक होता है वो भी मैं आपसे कर सकूँ। क्योंकि I think आज की डेट में इन सब चीज़ों के बारे में बात करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। इन सब की जानकारी हमें मिलना बहुत ज़रूरी है। I will come up with more such informative videos on my channel. आपको जिस तरह के वीडियोस चाहिए आप मुझे प्लीज़ कमेंट में डालिए। I will try to make them and cover all those topics for you guys. And uh, stay tuned to my channel. Please like this video and share to maximum friends so that everyone can know about this thing of this menstrual cup. And that is it. Thank you so much guys. Signing off. Namaste.